ये नौबत ये आ गई है कि मुझे प्रूव करना पड़ रहा है कि मैं इनकी पत्नी हूँ। गिफ्ट डीड मेरे पति ने किया है, उस घर का 50 परसेंट पचास परसेंट मालकिन मैं हूँ। कानपुर सरकार ने बनाई है, क्या ये भी फर्जी है? गिफ्ट डीड फर्जी है और Amit Jain सत्यवान सच बोल रहा है।
माता जी को आप घर के बाहर नहीं निकाल सकते जब तक कि माता जी जीवित हैं। घर के अंदर सोना रखा हुआ था जो मेरे मदर फादर का है और मेरी भाभी ने ऐसा बोल भी रखा है कि हमारे पास है।
यही एक इंसान था जो कमाई करता था और लोन ले सकता था, एलिजिबिलिटी था। चौदह साल से ये ये भर रहे हैं।
ने कई बार मुझ पे अटैक किए।
तो एक महीने का भी ईएमआई भरा हो और आशीष जैन को हेल्प के मैं अपना सर मुंडवा लूंगी। तब बाप नहीं था, एटीएम मशीन था।
और कोई मदद भी नहीं करते थे।
दोबारा मुड़कर नहीं देखा कि पापा की, की क्या इलाज चल रही है, पापा कैसे हैं, वापस कभी नहीं। तुमको लेके जाना है तो लेके जाओ, मेरे पास पैसा नहीं है और उम्मीद भी मत करना कि मैं कुछ दे पाऊंगा। बाथरूम के सामने कैमरा, चार या पांच कैमरा लगे हुए हैं। मेरा एक सोना का कंगन था, उसको चुरा लिए। खिड़की भी मैं ताला डाल के रखती हूँ क्योंकि रात में झांक झांक के देखते रहते हैं। कहता है कि एफआईआर पैसा दे के दस एफआईआर कर सकते हैं। 15 में, 2014 में, 2011 में, 2010 में हर जगह तारा जैन का सिग्नेचर्स है। तो मम्मी के आधार कार्ड पे नीतू जैन का फोन नंबर और नीतू जैन का मोबाइल नंबर। ये केस्को गया और नए मीटर के लिए अर्जी देकर आए। लॉकर की एक्सेस के लिए उसने अर्जी डाला है।
नमस्कार, मैं montoo raja anti corruption India से स्वागत है आपका। तमाम बार समाज के अंदर हमने देखा है जो पारिवारिक विवाद होता है उसके पीछे के कई कारण निकलते हैं, लेकिन ज्यादातर देखा गया है कि संपत्ति निकलती है, प्रॉपर्टी निकलती है। एक मामला जो है वो पहले भी चला जो कि uttar pradesh के kanpur शहर से ताल्लुक रखता है। हमारे चैनल पे वो खबर चली जिसमें एक जो आपको बैकग्राउंड छोटा सा बता देते हैं, दो भाइयों के बीच का विवाद कहा जाए या फिर जो प्रॉपर्टी है उसके लिए विवाद कहा जाए, क्योंकि आपको बता देते हैं जितेंद्र इलेक्ट्रॉनिक्स करके एक आ, कंपनी जो थी वो कैनन करके आ, दीवार की घड़ी जो बनती है उसकी एक कंपनी थी और जो अपने आप में एक यूपी की अगर बात की जाए तो अपने चरम पे काम किया है, लेकिन समय के साथ साथ चीज़ें बदलती हैं और वो कंपनी अब उस चरम पे नहीं रही। विवाद बढ़ा, जो मालिक थे उनकी मृत्यु हुई और उसके बाद जो माताजी थीं उनकी तबीयत बहुत नासाज और उसके चलते जो प्रॉपर्टी है, लाखों की प्रॉपर्टी है, साठ पैंसठ लाख की प्रॉपर्टी बताई जा रही है, जिसमें दो भाई एक दूसरे पे आरोप प्रत्यारोप लगा रहे हैं। सत्यता क्या है इसकी भी हम चीज़ें दिखाने की कोशिश कर रहे हैं। पहले के दो वीडियो आप ऊपर लिंक में देख सकते हैं जो मेंशन हो रहे हैं, उसमें चीज़ें पहले की भी आप सुन सकते हैं। मेरे साथ Ashish Jain मौजूद हैं, जिन्होंने तमाम जो है चीज़ें बताई, उनसे हम बात कर लेते हैं और जो चीज़ें रह गई थी या फिर जो सबूत अभी तक सामने नहीं आ पाए थे, क्योंकि तमाम आरोप लगे कि इनकी जो ये पत्नी बैठी हैं, ये पत्नी नहीं है, ऐसे ही कोई रह रही हैं और तमाम चीज़ें। तो आइए बात कर लेते हैं और जानते हैं। क्या नाम है आपका? आपसे ही शुरू करते हैं।
मेरा नाम मोनिका राजू है, मैं Ashish Jain की वाइफ हूँ। हमारे जो घर है शास्त्री नगर kanpur में, रतन स्तुति अपार्टमेंट, अपार्टमेंट नंबर 305, उसमें जहाँ मेरी मदर इन लॉ रहती है तारा जैन, और इनके बड़े भाई Amit Jain और उसके परिवार रहते थे। अचानक से मेरी मदर इन लॉ गायब हो जाती है, दो तारीख दो जुलाई को मदर इन लॉ गायब हो जाती है और पूरा परिवार सामान लेके गायब हो जाती है। ये प्रॉपर्टी का विवाद था।
हाँ, तो यही कहना था जो आपके बड़े भाई हैं, उन्होंने यही कहा कि आप जिनके साथ रह रहे हैं वो पत्नी नहीं है, ऐसा उनका आरोप था। तो इसके लिए आपने मुझे दिखाया कि आपके पास प्रूफ है, आपकी शादी हो चुकी है, तमाम ये आप हाथ में लेके भी हैं।
जी, ये मेरी मैरिज सर्टिफिकेट कहती है।
आपको
नौबत ये आ गई है कि मुझे प्रूव करना पड़ रहा है कि मैं इनकी पत्नी हूँ। जो गिफ्ट डीड मेरे पति ने किया है उस घर का फिफ्टी परसेंट, पचास परसेंट मालकिन मैं हूँ। मेरा जो गिफ्ट डीड kanpur सरकार ने बनाई है, क्या ये भी फर्जी है? मैं ये पूछना चाहती हूँ, क्या कानून व्यवस्था ऐसी है क्या यूपी में? ये ये दतूरा का के ये बात कर रहा है, गिफ्ट डीड फर्जी है और Amit Jain सत्यवान सच बोल रहा है।
आपने कहा कि वो अपनी जो माताजी हैं उनको लेके गायब हो गए। उनकी स्थिति देखी गई जो आपके भाई का इंटरव्यू था, उसमें उन्होंने देखा कि माताजी की तबीयत काफ़ी नासाज सी लग रही थी, वो अपने होश में नहीं थी। तो कैसे इस चीज़ को आप आगे देख रहे हैं, आरोप प्रत्यारोप लग रहे हैं? अब आपने तमाम ये दस्तावेज़ दिखाए हैं, इन दस्तावेज़ को देख के लगता है कि उन्होंने जो आरोप लगाए हैं वो गलत हैं, क्योंकि वो अभी अपने घर में भी नहीं रह रहे हैं। क्या है पूरा मैटर और क्या कैसे सेटलमेंट और क्या आरोप पूरे लग रहे हैं?
सो मोंटू जी, पहले वीडियो के माध्यम से जैसे मैंने बताया था कि पिताजी की मृत्यु हुई कोरोना के टाइम पे, उसके बाद से आज तीन साल होने को आ गए हैं और स्टार्टिंग से ये आ, मैटर यही रहा है कि उनका कहना है कि ये चीज़ आ, मेरे पिता की है या किसकी है। तो शुरुआत से अगर जैसे भी देखा जाए तो मैंने आपको ये डॉक्यूमेंट्स भी दिखा दिए आज। ये स्टार्टिंग में 2006 में मेरे और मेरे माताजी के नाम पे ये फ्लैट खरीदा गया था, ये उसकी सेल डीड है। इन सब विवादों के चलते हमारा तो ये कहना था कि एक तो पहली चीज़ ये घर जो उनका कहना है कि अगर पिताजी का था तो उनके बाद तो माताजी का है। माताजी को आप घर के बाहर नहीं निकाल सकते जब तक कि।
माताजी जीवित हैं और फादर नहीं है तो इसका मिसयूज़ नहीं कर सकते। आपको पारिवारिक लोगों से सर्वसहमति से बात करके ही सारे कदम उठाने चाहिए। दूसरा मेरा आरोप ये था कि वो घर का काफ़ी कुछ सामान ले जा चुके हैं और घर के अंदर सोना रखा हुआ था जो मेरे मदर फादर का है और मेरी भाभी ने ऐसा बोल भी रखा है कि हमारे पास है, हम आपको दे देंगे।
भाभी ने बोला है, ये एविडेंस भी आपके पास जो रिकॉर्डिंग आपने सुनाई है।
तो मम्मी की जो
जो मैंने आपको रिकॉर्डिंग
जो आशीष जी हैं उन्होंने डॉक्यूमेंट दिखाए, तमाम लोन जो चले हैं वो 10 लाख का हो, तमाम हो, फिर
52 लाख की लोन थी पिताजी के फादर के ऊपर।
फादर
2005 में 52 लाख अगर लोन है तो आप समझ सकते हो कितनी बड़ी अमाउंट है। तो उनका तो बनता ही नहीं था लोन लेने का। तो रहे बड़े भाई Amit Jain, वो तो 2000 भी नहीं कमाते थे, आईटीआर तो दूर की बात है। तो मम्मी रही, मम्मी तो हाउस वाइफ है, मम्मी लोन नहीं ले सकती। तो ये भाई साहब के जो बीवी हैं नीतू जैन, वो भी हाउस वाइफ थी, वो भी लोन नहीं ले सकते। तो कौन लोन ले सकता था? यही एक इंसान था जो कमाई करता था और लोन ले सकता था, एलिजिबिलिटी था। यही बोलता है Amit Jain कि इंजीनियरिंग के दिनों से ये बाहर रहता है और कभी मुड़कर नहीं देखा। इंजीनियरिंग के दिनों से बाहर है तभी तो पढ़ के आगे बढ़ा और तुम लोग चैन की सांस ले रहे हो और चैन की नींद सो रहे हो उस घर में। बेचारा ये ईएमआई नहीं भरता, चौदह साल, सॉरी चौदह साल से ईएमआई ये भर रहे हैं।
चौदह साल चौदह साल। उन्होंने कई बार मुझ पे अटैक किए, इनफैक्ट प्रॉपर्टी को लेकर के अटैक हुआ है मेरे ऊपर।
कोरोना टेस्ट हुआ तो पता चला कि डैड कोरोना पॉजिटिव हो गए, तो हॉस्पिटल में एडमिट करना पड़ा। तो मेरी बदनसीबी है कि मैं उनसे कभी मिल नहीं पाई। तो
ये एक अटैचमेंट भी होता है क्योंकि भावुक भी हो गई हैं बताते बताते, क्योंकि मिल नहीं पाई और उसके बाद जो इनके ससुर थे उनका जो है वो देहांत हो गया था।
जून 20 तारीख को हमने डिसाइड किया फिर जाते हैं, क्योंकि उनको मम्मी को देखना था। जैसे गए सर, एंटर मारी हमने घर के अंदर। घर में बेटी थी, इसकी भाभी नहीं थी और ना ही ये थे। पाँच मिनट में ये बंदा आ गया, आके हमें पूछता है घर के अंदर क्या कर रहे हो तुम लोग, किसने बुलाया तुम्हें, निकलो बाहर।
इस बार हम रुकने गए थे।
अच्छा।
इस बार हम रुकने गए थे और हमको घर में रुकना था कि कम से कम एक या दो दिन हम रुकें। तो घर के अंदर हमारा जो कमरा, जो सबसे छोटा कमरा है, एक मदर के पास है, एक भाई भाभी के पास है। तो हम जो सबसे छोटा कमरा है उसमें रहने के प्रावधान से गए थे। और फिर जब हम जैसे ही कमरे में खड़े हुए तो इन्होंने कहा कि आप इनको देख करके कि आ, थोड़ा सही तरीके से नहीं बोला जैसे बोलना चाहिए किसी बड़े को।
इधर क्या है और लेकर इसको लेकर निकलो यहाँ से, जैसा कि मैं कोई वस्तु हूँ।
हाँ, और बाहर और हमने कहा हम तो नहीं जा रहे हैं, तो हम यहीं रुकने आए हैं आज, हम 1-2 दिन रुकेंगे, हम चले जाएंगे, हम मैं 1 या 2 दिन से ज़्यादा वहाँ रुक पाऊँ, ठीक है, कभी।
मतलब प्रॉपर्टी देखिए, ये भी देखने वाली बात है, जो प्रॉपर्टी है वो 50% आपकी है, उसके इनकी थी, उसके बाद इन्होंने आपको गिफ्ट कर दी, लेकिन उसके बाद भी आपको वहाँ पे रहने नहीं दिया जा रहा है क्योंकि कानूनी तौर पे 50% आपके, उसके बाद भी।
जब जब जून में इनकी थी, हाँ इनकी थी, मेरे गिफ्ट रहने नहीं दिया।
और
उनको ना बहुत इनसिक्योरिटी होता है, भोखलापन, जिसके नाम पे कुछ नहीं हो। और जो जब उनका पापा का मौत हुआ था तो ये बंदा का 46 इयर्स था, 46 इयर्स तक जो बंदा मुफ्त मुफ्त में जिया हो, ना ईएमआई दिया हो उस घर का, ना भाड़ा दिया हो, अगर उसने प्रूफ कर दे उसके बैंक स्टेटमेंट में, अगर वो एक महीने का भी ईएमआई भरा हो और Ashish Jain को हेल्प के, मैं अपना सर मुंडवा लूंगी। पापा इलेक्ट्रिसिटी बिल बांधते थे, फ्लैट का मेंटेनेंस बांधते थे, वाटर बिल, गैस, मम्मी का देखभाल, मम्मी की दवाई, खुद का देखभाल, इनके परिवार का देखभाल, मतलब आप नहीं था, एटीएम मशीन था।
और कोई मदद भी नहीं करते थे। आज की डेट में भी अगर इसके पास कोई सीसीटीवी फुटेज हो कि माँ के पास जाके बैठता भी हो, तो मैं चैलेंज कर सकता हूँ आपको, मेरा आप नाम बदल दें। कोरोना के इलाज पूरा मैंने कराया।
छोड़िए सर। पिताजी जब हॉस्पिटल में एडमिट हुए थे 2020 में, जब जुलाई के करीब हॉस्पिटल में एडमिट हुए थे, हॉस्पिटल में तो जाकर छोड़कर आ गया, दोबारा मुड़कर नहीं देखा कि पापा की, की क्या इलाज चल रही है, पापा कैसे हैं, वापस कभी नहीं गया। पूरे एक्सपेंसेस है 1,62,000 कुछ आया। उन्होंने बताया मिस्टर Amit Jain को कि पापा को लेके दिल्ली चलते हैं, कुछ भी करते हैं, क्योंकि हॉस्पिटल में जिस हॉस्पिटल में भर्ती किया था उस हॉस्पिटल इतनी सोफिस्टिकेटेड नहीं थी, तो उन्होंने कहा दिल्ली लेके एम्बुलेंस करते हैं और दिल्ली लेके चलते हैं। उसने सोचिए आप उसने क्या बोला होगा, उसने कहा तुमको लेके जाना है तो लेके जाओ, मेरे पास पैसा नहीं है और उम्मीद भी मत करना कि मैं कुछ दे पाऊंगा। मम्मी की प्रॉपर्टी 50% है, उसके हिसाब से ये बोल रहा है कि मम्मी का प्रॉपर्टी है, मैं नेक्स्ट फ्रेंड हूँ, और ये स्टे लेकर आया। स्टे लेके आने के लिए इसके पास पैसे हैं, पूरे घर में सीसीटीवी डालने के लिए इसके पास पैसे हैं। एक 354 केस चल रहा है, मैं उसके बाद में विस्तार से बताऊंगी बाद में। उसको स्क्वॉश करने के लिए ये दो बार इलाहाबाद गया, उसके लिए इसके पास पैसे हैं। नया घर लिया है इसने, क्योंकि अभी रतन स्तुति में नहीं रहता है। 2020 में जब पापा का देहांत हो गया तब Ashish Jain मम्मी को जो सर्वेंट का अमाउंट है, मम्मी का खाना पीने का सब कुछ ये कर रहे थे। जब तक बात बिगड़ी नहीं, 2021 में बात बहुत बिगड़ गई थी, तब इन्होंने देना बंद कर दिया।
जिस नर्स को मैंने रखा उसको भी इन लोगों ने हटा दिया, फिर इन्हीं को जो घर में काम कर रही थी उन्हीं को दे दिया। खैर वो उनका अपना डिसीजन, जिस घर में जो जैसे रहता है, वो कैसे रखना चाहे।
ये मैं बात रखना चाहती हूँ,
पर मेरा ये कहना है कि उनको मेडिकल एड, उनके ब्लड टेस्ट, उनकी दवाइयाँ, उनको डॉक्टर को दिखाना, ये सारी चीज़ें तो वो नहीं करते होंगे जहाँ तक मुझे पता है उनके बारे में क्योंकि जब मैं वहाँ रहता था हर महीने कोई 200-300 रुपए की दवाई भी आती थी, तो वो मुझसे दिलवाई जाती थी कि ये 200-300 रुपए का खर्चा भी उन्हें नहीं करना होता था, जबकि नर्स का मैं खर्चा कर रहा था।
जहाँ तक नहीं है
राजीनामा की बात भी करी अगर मेरे साथ, तो मेरे साथ कह रहे हैं कि 2 साल का पैसा मम्मी के रख-रखाव का हमसे पहले हमको दे देना, उसके बाद ही हम किसी चीज़ पे बैठ कर के बात करेंगे।
सिक्स सेवन ईयर्स से एक ही दवाई, मतलब जो तीन चार दवाई दे रहे हैं वो सिक्स सेवन ईयर्स से कंटिन्यू होता आ रहा है, चेंज नहीं किया है। डॉक्टर के पास लेकर नहीं गए हैं या डॉक्टर को खुद लेके आके दिखाए नहीं है। डिसेबिलिटी सर्टिफिकेट, स्टे ऑर्डर के लिए डिसेबिलिटी सर्टिफिकेट बनाने के लिए आपके पास पैसे हैं। मेडिकल, आपको इस उम्र में उनको मेडिकल अटेंशन की सख्त ज़रूरत है और प्यार की ज़रूरत है। घर पे स्टे ऑर्डर ये लेकर आए, ठीक है, और घर पे हमको रहने नहीं दे रहे हैं। एक दस बाई दस का कमरा में हम रहते हैं जिसमें बाथरूम नहीं है, कॉमन बाथरूम है। कॉमन बाथरूम में वॉश बेसिन में पानी बंद कर देते हैं, शावर में कभी पानी बंद कर देते हैं। कांस्टेबल्स तो आके देख चुके हैं, लेडी कांस्टेबल को लेकर आई थी मैं, और बाथरूम के सामने कैमरा, चार या पांच कैमरा लगे हुए हैं। पहले कभी लगे नहीं थे कैमरा, जब से मेरी शादी हुई है।
क्यों लगवाए, क्या लगता
उनको लगता है उनके, उनके हिसाब से पब्लिक वर्जन है कि मम्मी, मम्मी रहती है तो ये कुछ करना दे मम्मी को, बेटा कुछ करेगा मम्मी को। सीरियसली ये मुझे समझ में नहीं आती है। मेरी शादी के बाद सीसीटीवी लगा है, मतलब ये आदमी मुझे day in and day out watch करता रहता है। आईपी कैमराज है तो मोबाइल में देखता रहता है। ना बीवी कुछ बोलती है ना बच्चे कुछ बोलते हैं। पीछे से मम्मी के जो कमरे, मेरे कमरे के बगल में मम्मी के कमरे, मम्मी के कमरे के डोर बालकनी से आए हैं।
बालकनी से चोरी हुई बात।
खिड़की जो है, खिड़की खोल के बालकनी के अंदर से आए। मेरा एक सोना का कंगन था, उसको चुरा लिए और जो जो सामान था सब बिखरा पड़ा था। पता नहीं क्या आके देखते रहते हैं। खिड़की भी मैं ताला डाल के रखती हूँ क्योंकि रात में झांक झांक के देखते रहते हैं। क्या है ये?
ये प्रताड़, मतलब आपके तहत ये प्रताड़ित करा जा रहा है।
हाँ? एग्जैक्टली। और मजिस्ट्रेट को मैंने बताया जब, तभी, और ये कहता है, ये बंदा कहता है कि एफआईआर पैसा दे के दस एफआईआर कर सकते हैं। स्टे में यथास्थिति बनाने के, बना के रखने का आदेश दिया गया। बीस मई को जब मैं गई थी वहां पे, तब नीतू जैन के मम्मी पापा थे। जैसे हम एंटर हुए, हॉल में एक बड़ी सी बैठक है। बैठक में पूरे किचन के सामान फैला हुआ है, जो बड़े बड़े देगची है, लैडल्स है, वेजल्स हैं, पूरे बड़ा पड़ा हुआ है। तो हम लोग लॉक ओपन किए, कमरे में गए, अपने इटाची रखे, कपड़े भी बदले नहीं, स्लीपर्स चेंज किए, बस वापस आए। आशीष ने कहा मुझे कुछ तो गड़बड़ लग रहा है, ये तो मेरे मम्मी पापा के सामान है। जैसे हम वापस आए, पाँच मिनट की गैप होगी सर, पूरा सामान जो बैठक में था ना गायब हो गया। तो मेरे पास रिकॉर्डिंग भी है जिसने गवाही दिया है, मतलब जिसने बोला है कि ई रिक्शा आता है और सामान दो तारीख को निकला है, तीन तारीख को निकला है। मैं 22 मई को मैंने एक प्रार्थना पत्र दी थी सर थाने में कि ये सामान हट रहे हैं जो हटनी नहीं चाहिए, ये स्टे का उल्लंघन है। तो पुलिस आई, पुलिस ने उनको कहा कि आप ये नहीं कर सकते हो, और पुलिस ने कहा Amit Jain को आप प्लीज स्टेशन आओ। इसने कहा दस मिनट में मैं आऊंगा, गायब हो गया। ये जो कह रहे हैं कि चौदह पंद्रह साल से मम्मी अस्वस्थ हैं और साइन करने लायक नहीं है और कुछ बोलने लायक नहीं है, तो मैं ये दिखाना चाहती हूँ, ये 2017 और 2018 की आईटीआर है सर। तो 2017 मतलब 2000 जब से ये फैक्ट्री ओपन 1983 से लेके मम्मी के सिग्नेचर आप देख रहे हो, हाँ मिसेस तारा जैन लिखा हुआ है।
मिसेस तारा जैन जो लिखा हुआ है,
तो ये सिग्नेचर तब तो Ashish Jain kanpur में नहीं थे, ये तो बैंगलोर में जॉब कर रहे थे, तो ये इनको ना बिजनेस का एबीसीडी पता था, तो ये तो आईटी गई है, तो ये साइन किसने करवाया?
हर हर पेज पे तारा जैन के साइन है।
2015 में, 2014 में, 2011 में, 2010 में, हर जगह तारा जैन का सिग्नेचर्स है। तो ये बता दे कैमरा में आके ये सिग्नेचर किसका है? फिर क्या स्टे ऑर्डर के लगाने से क्या स्वामिनी घर के अंदर नहीं जा सकती है? तो इसने मेरे और मेरे पति के इंटरनेट इंस्टाग्राम से पिक्चर निकाला और इसने सिक्योरिटी में चिपका दिया और ये कहा कि इनको अंदर मत आने दिया जाए क्योंकि ये अंदर आने के लायक भी नहीं है और ये घर इनका नहीं है। और फर्जी के और एक नमून ये जो मैं दिखाना चाहती हूँ, ये मम्मी के आधार कार्ड है।
ये आधार कार्ड,
मम्मी के आधार कार्ड पे नीतू जैन का फोन नंबर और नीतू जैन का मोबाइल नंबर, घर का पेपर जो है वो फंसा हुआ है, इन्होंने फंसा के रखा है आईसीआईसीआई बैंक में। तो जब घर का पेपर फंसा हुआ है तो केवाईसी के लिए हमने बैंक कर्मचारियों को बुलाया था, मैनेजर भी आया था। तो अंगूठा तो जरूरी बनता है ना, तो अंगूठे के लिए उन्होंने के, मम्मी के कमरे में घुसे, मैं भी थी।
का औचित्य क्या था, आपको क्या लगता है इसमें अपनी वाइफ का और ईमेल आईडी डलवाया ताकि ओटीपी मिल पाए?
जो केवाईसी ओटीपी मिल पाए, और जब हम केवाईसी कर रहे थे तो ओटीपी इसकी बीवी को जा रही थी। क्या ये फर्जी नहीं है? ये 420 का काम नहीं है? स्टे ऑर्डर जान से लगा हुआ है। फरवरी या मार्च के महीने में ये केस्को गया और नए मीटर के लिए अर्जी देकर आया। ये काम चोरी नहीं है। और ये लॉकर, ये लॉकर जो है, लॉकर के एक्सेस के लिए उसने अर्जी डाला है। ये जो लेडी उस वीडियो में एक लेडी है, हाँ, पड़ोसी है जो 306 की, अ, 306 में रहती है, उसका सिग्नेचर गवाह की तरफ से लिया गया है, जो कानून में एक्चुअली एक क्राइम है।
वीडियो में दो पड़ोसी जी,
और सेकंड विटनेस है सर्वेंट संध्या, उसका सिग्नेचर लिया गया है कि हमको लॉकर की एक्सेस चाहिए और ये थंब इम्प्रेशन मम्मी का, ये फर्जी नहीं है।
तमाम देखिए जो चीज़ें हैं वो आरोप प्रत्यारोप लगाता है, लेकिन न्यायालय भी है जो वो साक्ष्य पे चलता है। तमाम इस तरह के दस्तावेज लेके बैठे हैं जो कहीं ना कहीं ये लग रहा है कि जो संपत्ति है उसके चलते, उसकी लालच के चलते ये तमाम चीज़ें मनगढ़ंत करके और फंसाने का और तोड़ मरोड़ के पेश करने का प्रयास किया जा रहा है।
पहली बार चाचाओं के साथ, दूसरी बार इनके एक कजिन रहता है दीपक कानपुर में, उनके साथ, थर्ड राघवेंद्र जो Amit Jain का दोस्त है, कॉमन फ्रेंड है, उसके साथ, और लास्ट जो एक हफ्ता पहले ये कॉम्प्रोमाइज अभी मतलब फुल स्टॉप में रह गई है, दो महीना ये फिर भी ये चला, तो लास्ट कॉम्प्रोमाइज है जिसमें ये संत बन गए थे और कह दिए कि मुझे ना घर चाहिए, ना बिजनेस में कुछ चाहिए, ना सोना चाहिए, ना गाड़ी चाहिए, कुछ नहीं चाहिए, हम लोग निकल रहे हैं और मुझे कुछ नहीं चाहिए। ये लास्ट वर्जन था। लास्ट वर्जन में इनका फ्रेंड जो है कीर्तिमान, उन्होंने कहा ठीक है तुम्हारा लास्ट वर्जन है, साइन करके दे दो। तो साइन करने के लिए तो आना चाहिए ना। खुलेआम बोल रही हूँ, मुझे तुम्हारे साथ कॉम्प्रोमाइज नहीं करना है। तुम्हारे कॉम्प्रोमाइज के पैंतरे तुम अपने पॉकेट में रखो, हमको ढक्कन ना समझो, हमको उल्लू ना बनाओ, तुम कॉम्प्रोमाइज के लायक ही नहीं हो। मुझे अभी न्यायालय से ही एक उम्मीद है कि वो कुछ करेंगे। फिफ्टी परसेंट की मालिक मैं हूँ और मम्मी फिफ्टी परसेंट की मालिक है। जब मम्मी की विल नहीं है और वो कुछ करने के लायक नहीं है और असमर्थ है बोलने में, तो 25% उसको जाएगा, 25% स्वामित्व मेरे पति को जाएगा। सो इन टोटल पिछहत्तर परसेंट जो 75% है तो हम मालिक हैं उसके, 25% का मालिक तुम हो।
पिछहत्तर परसेंट के आप मालिक हैं, पच्चीस परसेंट के वो हैं अगर कोर्ट के द्वारा जाते हैं, लेकिन अभी भी आपके अंदर गुंजाइश है कि अगर बैठ के बातचीत करी जाए।
ईएमआई बिल नहीं होगी सर, हर
नहीं हो।
उसका कारण यही है।
बार वो अब जो बात बोलता है स्टेटमेंट चेंज हो जाता है, पता नहीं मेंटली अनस्टेबल है वो इंसान, तो हर बार आपसे अभी बात करेगा दो मिनट में ऐसे चेंज हो जाएगा।
स्टेटमेंट चेंज होते हैं।
और लास्ट में मैं ये कहना चाहती हूँ सर, हर दुनिया को हर किसी को यही बोलता है कि फर्जी सिग्नेचर लिया है मेरे मम्मी का और आईसीआईसीआई बैंक से लोन लिया है, लोन सैंक्शन नहीं हुआ है। मैं ये कहना चाहती हूँ। 2011 में उसने 6-7 बैंक को गपला करके 10 लाख की गपला करके भाग गया था गुजरात, और वो कौन चुकाया? पिताजी ने सेटलमेंट करके, क्योंकि कलेक्शन एजेंट्स आके पूरे प्रॉब्लम क्रिएट किए तो पिताजी ने उसका भरपाई किया।
जिस तरह की चीजें बता रही हैं अपने जेठ के ऊपर कि फौजरी जो करी है, दस लाख का भी वो करा है, फर्जी साइन भी करें, तमाम इस तरह की चीजें बताई जा रही हैं। पहले के जो इनके इंटरव्यूज हैं वो भी आपको ऊपर मिल रहे हैं, दोनों के वर्जन आप सुन सकते हैं। आज जो तमाम चीजें बताई हैं उसको भी आप एनालिसिस कर सकते हैं और इस पूरी घटना पे आप क्या विचार रखते हैं, किस तरह मैनिपुलेट चीजें होती हैं, जो भी आपको लगता है कमेंट द्वारा अपने विचार साझा करें। अगली अपडेट के साथ आपके सामने फिर प्रस्तुत होंगे। नमस्कार।